वैदिक ज्योतिष में ग्रहों की युति का विशेष प्रभाव सभी राशियों के ऊपर रहता है। समय समय पर ग्रहों के राशि परिवर्तन से कुछ दिनों के लिए ऐसी स्थिति बन जाती है जब कई ग्रह एक ही राशि में मौजूद होते हैं। एक ही राशि में कई ग्रहों की युति से कई तरह के शुभ और अशुभ दोनों ही तरह के योग बनते हैं। कुछ ऐसा ही शुभ योग इन दिनों बना हुआ है। वैदिक ज्योतिष में शुक्र ग्रह को बहुत ही शुभ ग्रह और शुद्ध फल देने वाला माना जाता है। शुक्र ग्रह धन, सुख, सुविधा, वैभव, विलासिता और ऐशो आराम का कारक ग्रह माना जाता है। ऐसे में जब शुक्र ग्रह मंगल और चंद्रमा के साथ एक ही राशि में आकर युति बनाते हैं तो इन तीनों ग्रहों का शुभ फल कई गुना बढ़ जाता है। गौरतलब है कि सिंह राशि में पहले से ही मंगल और शुक्र ग्रह गोचर कर रहे हैं और अब 20 जुलाई से चंद्रमा सिंह राशि में प्रवेश कर चुके हैं। इस तरह से सिंह राशि में चंद्रमा, शुक्र और मंगल की युति से Trigrahi Yog बना है। सिंह राशि में Trigrahi Yog बनने से कुछ राशि वालों की किस्मत चमकने वाली है। आइए जानते हैं TriGrahi Yog से किन राशि वालों को खुशखबरी मिलने वाली है। मेष राशि। सिंह राशि में मौजूद शुक्र, मंगल और चंद्रमा से बना TriGrahi Yog मेष राशि वालों के लिए विशेष लाभ दे सकता है। इस राशि के जातकों को TriGrahi Yog से अचानक कार्यों में प्रगति और धन लाभ मिल सकता है। करियर में नए नए रास्ते खुल सकते हैं। नौकरी करने वाले जातकों को कोई दूसरी जगहों से अच्छा ऑफर आ सकता है। मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों के लिए TriGrahi Yog बहुत ही लाभदायक रहने वाला है। जो लोग किसी व्यापार या धंधे में हैं उन्हें कोई बड़ा ऑर्डर मिल सकता है। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएं सफल हो सकती हैं। पैतृक संपत्ति से आपको लाभ मिल सकता है। जमीन जायदाद से संबंधित मामलों में आपके हाथ कोई बड़ा सौदा लग सकता है। कोर्ट कचहरी में चल रहा कोई कानूनी मामला आपके पक्ष में आ सकता है। सिंह राशि। आपकी ही राशि में चंद्रमा, मंगल और शुक्र ग्रहों की युति से TriGrahi Yog बन रहा है। ऐसे में आपको भाग्य का अच्छा साथ मिलेगा, जिससे आपके सभी अधूरे कार्य जल्द ही पूरे हो जाएंगे। धन लाभ के अवसरों में वृद्धि होगी। नौकरी पेशा वाले जातकों के लिए नौकरी में प्रमोशन या फिर कोई नई नौकरी के प्रस्ताव मिल सकते हैं। घर में किसी सदस्य के द्वारा कोई शुभ समाचार आपको मिल सकता है। आपकी सेहत इस बीच बेहद अच्छी रहेगी।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल Jeevanjali को सब्सक्राइब करें।